दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे fan code E C S T ten match के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा KRS vs HUD के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रम्प प्लेयर होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आप सभी को हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो, लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है, इसलिए आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है, कैसे मिलेगी तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पर क्लिक करिए और MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आपको पता है हमेशा हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में डिटेल के साथ एक एक चीज़ बताता हूँ, तो एक छोटा सपोर्ट आप कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके। उम्मीद करता हूँ जितने भी भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे आप सभी ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बात करें अगर हमारी फैंटेसी की टीम की, तो विकेट कीपर में सबसे पास मुसला का ऑप्शन है सबसे पहले आपके पास। अगर इनके बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात करूं, नंबर चार आपको बैटिंग करते हुए नजर आने वाले। रीसेंट के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों, इन्होंने तीन रन करे, उससे पहले अगर मैं बात करूं बीस रन करे, फिर इन्होंने चौदह रन करे, दो रन करे और सात रन करे। ये इनका परफॉर्मेंस है। वहीं अगर मैं आज पे बात करूँ जुवाक के बारे में, इमाल जुवाक आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट में उन्होंने दो रन करे, उससे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों पैंतालीस रन इन्होंने करे थे, फिर बारह रन करे, एक रन करे और पच्चीस रन करे। लेकिन इनका रिकॉर्ड और भी ज़्यादा अच्छा है टी टेन में अगर आप देखोगे। साहिल के बारे में बात करूँ, ओपन करते हुए आपको नजर आएंगे। लास्ट मैच के बारे में बात करूं, दस रन इन्होंने करे, उससे पहले एक रन करे और सात रन करे। अब तीन विकेट कीपर ऑप्शन में हमारे पास जो बेस्ट है वो मुझे इमाल का लग रहा है, तो फिलहाल मैं इनको ही अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ।
बात करें अगर दोस्तों बैटिंग में तो एस खान का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, ये आपको बैटिंग में दिए हुए, लेकिन ये बॉलिंग करवाते हुए नजर आने वाले। लास्ट में एक ओवर बॉलिंग करी थी, हालांकि इनको कोई विकेट नहीं मिला। अगर आप चाहो तो इनको अपनी टीम में रख सकते हो, अदरवाइज इनको ड्रॉप करके भी चल सकते हो। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में मैं बात करूँ दोस्तों, जजाई का आपके पास ऑप्शन है जो कि नंबर तीन पर बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। लास्ट में चौबीस रन करे, उससे पहले अगर मैं बात करूं पैंतीस रन इन्होंने करे, फिर चालीस रन करे, फिर तैंतीस रन करे और बाईस रन करे। लास्ट पाँच में से दो मैचेस में बॉलिंग भी करवाई और दो विकेट भी इनको मिले, इंपॉर्टेंट हो जाते, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं दोस्तों अगर किसी और के बारे में वहीं दोस्तों अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करें बैटिंग में जो आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, यहाँ से खान का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अब बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात करूँ, भाई बैटिंग ऑर्डर तो इनका काफ़ी नीचे रहता है। अगर मैं इनके परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ दोस्तों, रिसेंट के परफॉर्मेंस के बारे में, तो अगर हम बात करें रिसेंट कुछ मैचेस के, तो एक विकेट इन्होंने निकाला और उससे पहले दो मैचेस में इन्होंने रिसेंट में बॉलिंग करवाई थी। हर मैच में बॉलिंग नहीं करवाती, ना ही हर मैच में बैटिंग करने ऊपर आते दोस्तों, क्योंकि लास्ट पाँच मैचेस में जो इन्होंने खेले किसी भी मैच में बैटिंग नहीं आई, इसलिए मैं इनको स्किप करके चल रहा हूँ दोस्तों। अगर आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। वहीं अगर यहाँ से बात करें किसी और के बारे में, ज़हीर का आपके पास ऑप्शन है, नंबर तीन आपको खेलते हुए नजर आने वाले। रिसेंट में सात रन इन्होंने करे थे लास्ट वन में, अगर आप चाहो तो रख सकते हो। टी टेन में रिकॉर्ड इतना अच्छा है नहीं दोस्तों, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। फिलहाल मैं एक बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ, जजाई के साथ। अगर मैं बात करूँ ऑलराउंडर के बारे में दोस्तों, तो यहाँ से गुजर का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। रिसेंट के बारे में बात करूँ, देखो बैटिंग ऑर्डर इनका नंबर सात पर रहने वाला है। रिसेंट में इन्होंने दो रन करे, उससे पहले अट्ठारह रन करे और अट्ठाईस रन करे। वहीं तीन मैचेस में इन्होंने एक विकेट निकाला है। अगर आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, क्योंकि कंटिन्यू बॉलिंग नहीं करवाते, शायद अगर करवाएंगे तो दो ओवर भी पूरे ना डाले, इसलिए मैं इनको स्किप करके चल रहा हूँ। वहीं किसी और के बारे में बात करें, रहमानी का आपके पास ऑप्शन है, नंबर पाँच आपको बैटिंग करते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट में बीस रन करे, उससे पहले अगर मैं बात करूँ पच्चीस रन करे, वहीं बत्तीस रन करे। लास्ट पाँच में से तीन मैचेस में बॉलिंग करी और दो विकेट निकाले, इंपॉर्टेंट हो जाते, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। इकबाल के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, नंबर चार बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। लास्ट में पाँच रन इन्होंने करे, उससे पहले अगर मैं बात करूँ जीरो रन, फिर छब्बीस रन और सात रन। लास्ट पाँच में से चार मैचेस में बॉलिंग करी है, हालांकि विकेट इनको एक ही मिला है, लेकिन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि थोड़ा सा ऊपर बैटिंग कर रहे हैं और बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। अब दोस्तों इनकी जो टीम थी लास्ट में पूरी मतलब बैटिंग ऑर्डर पूरा चेंज हो गया। जो बंदा ओपन करता कर रहा था उसको नंबर सात आठ पे भेज दिया, जो बंदा ओपन करके बॉलिंग भी करवाता उसको नंबर सात आठ पे भेजा ना और बॉलिंग भी नहीं करवाई। तो मुझे लगता है कि आप सब कुछ नॉर्मल कर देंगे पहले जैसा, लास्ट मैच की तरह जो है मुझे लग नहीं रहा चेंज होंगे बैटिंग ऑर्डर में दोस्तों। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करें, फराद का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, नंबर पाँच पे ये बैटिंग करेंगे प्लस बॉलिंग करेंगे दोस्तों। लास्ट में दो रन करे और जीरो विकेट निकाले, लेकिन इनका रिकॉर्ड अच्छा रहा, इंपॉर्टेंट हो जाते, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं दोस्तों अगर यहाँ से मैं बात करूँ इंशाउल्लाह वफा के बारे में ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट में इक्कीस रन करे, उससे पहले अगर मैं बात करूँ तेरह रन करे, उससे पहले सत्ताईस रन इन्होंने करे, फिर अट्ठाईस रन करे दोस्तों और ग्यारह रन करे। लास्ट पाँच मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूँ चार विकेट भी इन्होंने निकाले, इंपॉर्टेंट हो जाते इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। एस अहमद के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों, वैसे अगर मैं बात करूं जुवाक इनकी टीम के लिए ओपन कर रहे थे और बॉलिंग भी कर रहे थे, लेकिन लास्ट मिनट में ओपन सईद अहमद को करा दिया और इन्होंने तिहत्तर रन करे। उससे पहले अगर मैं बात करूं बयालीस रन करे, फिर इन्होंने तेईस रन करे दोस्तों, सोलह रन करे और पैंतालीस रन करे। लास्ट पाँच में से चार मैचेस में बॉलिंग करवा के दो विकेट निकाले, ये तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब दोस्तों जुवाक के बारे में अगर मैं बात करूं, लास्ट मैच में ना इन्होंने बैटिंग करी और बॉलिंग करी क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे कर दिया गया था, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। लास्ट मैच में ये बंदा नंबर आठ पे बैटिंग करने आया था, जबकि ये टॉप ऑर्डर का प्लेयर है। तो अगर इस मैच में ये ओपन करने आएंगे और बॉलिंग डालेंगे तो हम इनको अपनी टीम में रख लेंगे। अगर ये लास्ट मैच की तरह ही अगर होगा, मतलब बैटिंग भी नहीं बॉलिंग भी नहीं, तो फिर मैं आपको अपडेट कर दूंगा। वैसे मुझे लग रहा है ये ओपन कर लेंगे आज। रिसेंट में इन्होंने एक रन करा दोस्तों, फिर चार रन करे, अट्ठारह रन करे, तेरह रन करे और सत्ताईस रन करे। लास्ट पाँच में से चार मैचेस में बॉलिंग करवाते हुए छः विकेट इन्होंने निकाले, इंपॉर्टेंट हो जाते इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। टोटल छः मेरे यहाँ से जो है ऑलराउंडर रहने वाले हैं। बॉलिंग में बात करें, कवरी का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अगर इनके बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों, क्या इनका परफॉर्मेंस है, फरीदुल्ला कवारी लास्ट मैच में इन्होंने एक विकेट निकाला और रिसेंट के चार मैचेस में सिर्फ एक ही विकेट निकाला, वो भी लास्ट मैच में निकाला था। शिनवारी के बारे में बात करें, ये आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। लास्ट पाँच मैचेस में चार विकेट निकाले, लेकिन इससे अच्छा कर सकते। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। एफ मोमेंट के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों, क्या परफॉर्मेंस है, लास्ट मैच के बारे में अगर मैं बात करूं एक विकेट इन्होंने निकाला था और रिसेंट के चार मैचेस के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों आठ विकेट निकाल चुके हैं, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं अगर यहाँ से परवेज़ के बारे में बात करें दोस्तों, अगर इनकी HUD की टीम पहले बॉलिंग करती है और ये खेलते तो आप रख सकते हो। लास्ट में इन्होंने चार विकेट निकाले थे, लेकिन अगर ये बंदा पहले बॉलिंग करे इनकी टीम तो रख लीजिएगा क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग करवाएगा, अदरवाइज़ आप ड्रॉप करके चल सकते हो। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करें दोस्तों जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, यहाँ से नोमान का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। दो ओवर आपको डाल के देते हैं, लास्ट मिनट में एक विकेट इन्होंने निकाला था, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, डेथ में भी आ जाते हैं बॉलिंग करवाने, आप इनको रख सकते हो। वहीं यहाँ से जफ़र एक और आपके लिए अच्छे ऑप्शन होने वाले, लास्ट मिनट में दो विकेट निकाले, उससे पहले अगर मैं बात करूँ जीरो विकेट, फिर एक विकेट निकाला था। फिलहाल मैं यहाँ से नोमान को अपनी टीम में रख रहा हूँ, तीन मेरे बॉलर रहने वाले हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करूँ दोस्तों, अहमद को मैं यहाँ से कैप्टन कर रहा हूँ फिलहाल के लिए, जुवाक को वाइस कैप्टन। अगर जुवाक ओपन ही नहीं करेंगे, मिडिल ऑर्डर में शिफ्ट कर देंगे और बॉलिंग अगर नहीं करवाएंगे तो मैं इनको नॉर्मली भी नहीं रखूँगा। वो चीज़ें मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम पे। वहीं अगर यहाँ से किसी और के साथ जाना चाहते हैं तो यहाँ से इंशाअल्लाह वफा के साथ आप जा सकते हैं, एक बेहतरीन ऑप्शन हो जाते हैं। टीम के प्रीव्यू के बारे में बात करें, फिलहाल ही हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हैं। आप इस टीम के साथ अपना कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलेगी।
दोस्तों अगर आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप MyFab11 app को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो MyFab11 आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और MyFab11 app को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं मैच टाइम Telegram चैनल पर। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।